फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे lungs के बारे में, एक ह्यूमन लंग के बारे में। ह्यूमन लंग किडनी के तरह एक पेयर में प्रेजेंट होता है, दो lungs होते हैं हर इंसान के पास। अनलाइक किडनी, हमारा बॉडी एक लंग पे सरवाइव नहीं कर सकता है। जैसे किडनी में एक इंसान एक किडनी पे सरवाइव कर सकता है, वैसे lungs में ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है। ये इसलिए है क्योंकि जो lungs है उसका मेन फंक्शन बॉडी के ऑक्सीजन के डिमांड को पूरा करना है, और ये जो ऑक्सीजन डिमांड है ये एक लंग कभी पूरा नहीं कर पाएगा। हमारे बॉडी में इतने ट्रिलियन सेल्स हैं, उनके ऑक्सीजन को, उन, उनके डिमांड को, उनके ऑक्सीजन के डिमांड को पूरा करने के लिए एक lungs एक इंसान में काफ़ी नहीं है। <coughs> एक इंसान एक lungs के साथ जिंदा नहीं रह सकता, क्योंकि हमारे बॉडी की नीड ही इतनी है ऑक्सीजन की कि ये ऑक्सीजन की डिमांड पूरी नहीं हो पाएगी एक lungs से। हमारा लंग जो है उस वो ट्रेकिया से कनेक्टेड होता है। जो एयर, जो एक ऑक्सीजनेटेड एयर है और जो ऑक्सीजन है वो ट्रेकिया के थ्रू आता है और फिर lungs में एंटर करता है। Lungs में छोटे-छोटे स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनको एल्वियोलाई बोलते हैं, और एल्वियोलाई में कैपिलरीज होते हैं जो ऑक्सीजन का गैस का एक्सचेंज करते हैं और भी ब्लड वेसल्स के साथ, और ये फिर ब्लड वेसल्स जाती हैं हार्ट में ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके, और फिर हार्ट के बाद ये दूसरे ऑर्गन्स में जाती हैं। अगर हम बात करें lungs की तो उसके चार बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शंस होते हैं। सबसे पहले ये आ, आ, हमारे बॉडी के ऑक्सीजन के डिमांड को फुलफिल करता है। हम जो हम एयर इनहेल करते हैं उनको थोड़ा उन, उसमें आ, उसको वार्म करता है, उनको गर्म करता है ताकि वो बॉडी टेम्परेचर के आ, बराबर में आ सकता है। ये वेस्ट गैसेस भी रिमूव करता है, जो भी वेस्ट गैसेस हैं उनको हमारा lungs रिमूव करता है। इसके बाद गैसेस एक्सचेंज जो कि हमने पहले डिस्कस करा ही था वो lungs करता है। बात करें अगर lungs के पार्ट्स की तो Lungs के पार्ट्स में वही आपको ब्रोंकाई मिल जाएँगे, ब्रोंकस मिल जाएँगे और ब्रोंक्योल्स मिल जाएँगे और एल्वियोलाई मिल जाएगा। ये स्ट्रक्चर्स हैं जो एक lungs को बनाते हैं। जब आप lungs को खोलोगे तो ये सारे स्ट्रक्चर्स आपको वहाँ मिलेंगे। और इसके बाद अगर हम बात करें कि lungs काम कैसे करता है, तो lungs जो है वो जब हम एयर इनहेल करते हैं तो वो नोज़ के थ्रू होते हुए, ट्रेकिया के थ्रू होते हुए, ब्रोंकाई, ब्रोंकी ब्रोंक्योल्स होते हुए एल्वियोलाई पहुँचता है और वहाँ से फिर गैस का एक्सचेंज होता है। तो यही मेन lungs का फंक्शन है और यही आ, सारी चीज़ें lungs हमारा lungs करता है। और उसके बाद देखो lungs एक क्वेश्चन बहुत सारे लोग पूछते हैं कि lungs का हेल्दी रहना क्यों ज़रूरी है। देखो इसमें lungs का हेल्दी रहना इसलिए ज़रूरी है ताकि मैंने पहले भी ये चीज़ बोली है कि lungs का मेन काम गैस का एक्सचेंज कराना है और अगर lungs ही हेल्दी नहीं है तो गैस का एक्सचेंज नहीं हो पाएगा। और मेनली अगर प्रिसाइज होके मैं बोलूँ तो ऑक्सीजन मेनली ट्रांसफ़र करना हार्ट को, ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट को ट्रांसफ़र करना lungs का मेन काम है। और ये सारी चीज़ें हैं जो lungs करती हैं। और आज के लिए बस इतना ही।